Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए लास्ट वीडियो हमने 24 क्वेश्चन तक कर लिया था, तो चलिए आगे के क्वेश्चन जो है स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन पढ़ेंगे और उसके बाद आप आंसर सोचिएगा। वीडियो को बार-बार देखिए जिससे कि आपको ये चीज़ें याद हो जाएं। कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो राजस्थान लेवल पर तो वहाँ आपके राजस्थान का जीके पूछा ही जाता है, तो यही क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में आते हैं। तो चलिए क्वेश्चन 25 देखिए, बीकानेर रियासत के महाराजा करणी सिंह कितने सालों तक लोकसभा के सदस्य रहे? बीकानेर रियासत के महाराजा करणी सिंह कितने सालों तक लोकसभा के सदस्य रहे? तो इसका आंसर है उन्नीस सौ बावन से 1977 तक लोकसभा के सदस्य रहे थे। ठीक है, तो याद रखिएगा 25 वर्ष तक। बीकानेर रियासत के महाराजा करणी सिंह का जन्म कब हुआ था? तो एग्जाम में पूछा जा सकता है, बीकानेर रियासत के महाराजा करणी सिंह का जन्म 1924 ईस्वी में हुआ था। तो इनके द्वारा बहुत सारे कार्य जो है वो किए गए थे। बालिकाओं की शिक्षा के लिए इन्होंने बहुत प्रयास किया था। इसके अलावा खेल कूद, निशानेबाजी, इसको भी इन्होंने बहुत आगे बढ़ाया था। नेक्स्ट देखिए 27 क्वेश्चन, हीरालाल शास्त्री। तो इनके संबंध में क्वेश्चन जो है एग्जाम में आ सकता है। हीरालाल शास्त्री का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म 24 नवंबर 1899 में जोबनेर जयपुर में एक किसान परिवार के घर में हुआ था। ठीक है, याद रखेंगे, जोबनेर में एक किसान परिवार में जन्म होता है हीरालाल शास्त्री का। पूछा जा सकता है एग्जाम में कि किस परिवार में हुआ, तो कृषक परिवार में हुआ था। और पहले से ही, मतलब बचपन से ही ये समाज सेवा की भावना जो है इनके मन में थी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 28, जीवन कुटीर नामक संस्था की स्थापना किसने की? जीवन कुटीर नामक संस्था की स्थापना किसने की? तो हीरालाल शास्त्री ने जीवन कुटीर नामक संस्था की स्थापना की थी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन 29, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन बने? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन बने थे? तो हीरालाल शास्त्री जो है मुख्यमंत्री बनते हैं 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 30 है, रतन शास्त्री ने किस क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किया? रतन शास्त्री ने किस क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किया? तो इन्होंने महिला शिक्षा के क्षेत्र में कार्य किया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 31, महिला शिक्षा के क्षेत्र में पद्मश्री, पद्म भूषण और जमनालाल बजाज अवार्ड किसे दिया गया? महिला शिक्षा के क्षेत्र में पद्मश्री, पद्म भूषण और जमुनालाल बजाज अवार्ड दिया गया रतन शास्त्री को। ठीक है, याद रखेंगे, इन्होंने महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए भी शिक्षा के क्षेत्र में बहुत कार्य किया था, तो इन्हें सम्मान मिला था पद्मश्री, पद्म भूषण और जमनालाल बजाज।
अगली जो महिला है किशोरी देवी, इनका जन्म कहाँ हुआ था? किशोरी देवी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म झुंझुनू ज़िले में हुआ था। याद रखेंगे, झुंझुनू ज़िले में दुलारो का बास में इनका जन्म होता है किशोरी देवी का। और ये कौन है? सरदार हरलाल सिंह की पत्नी है। किशोरी देवी के पति का क्या नाम था? तो इनके पति का नाम मैंने आपको बताया, हरलाल सिंह। नेक्स्ट देखिए, मामा बालेश्वर दयाल का जन्म कब हुआ? मामा बालेश्वर दयाल का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म 10 मार्च 1905 को हुआ था। मामा बालेश्वर दयाल ने किस क्षेत्र में कार्य किया? मामा बालेश्वर दयाल ने किस क्षेत्र में कार्य किया था? तो इन्होंने राजस्थान और मध्य प्रदेश इस एरिए में जाकर कार्य किया था। तो ये कुछ प्रमुख जननायक थे। कौन-कौन से? भोगीलाल पांड्या, जो जिन्हें हम आदिवासियों का मसीहा कहते हैं, बागड़ का गांधी कहते हैं, ठीक है। इन्होंने डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में कार्य किए। वहीं हमने नाना भाई खाट, सेंगा भाई खाट के बारे में पढ़ा था, जिन्होंने भीलों में शिक्षा जन जागृति लेकर आए। करणी सिंह के बारे में पढ़ा, जो कि महाराजा करणी सिंह बीकानेर रियासत के थे, तो वह लोकसभा के सदस्य रहे 25 सालों तक। हीरालाल शास्त्री जो है वो मुख्यमंत्री बनते हैं, कब? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। वहीं रतन शास्त्री, किशोरी देवी ऐसी महिलाएँ रहीं जिन्होंने बच्चों के लिए, महिलाओं के लिए शिक्षा के क्षेत्र में बहुत कार्य किए थे, ठीक है। तो ये चैप्टर जो है यहाँ पर complete होता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो कि आपके एग्जाम में आ सकता है। आपको हर पॉइंट जो है ध्यान में रखना है। तो इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर 9 के साथ। Thank you.